तो चलिए प्रैक्टिकल तरीके से देखते हैं कि पूरे घर में वाटर सप्लाई की पाइप को सेट करने का टोटल लेबर चार्ज कितना हो गया। नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि घर में वाटर सप्लाई की पाइप सेट करने का वर्क चल रहा है। तो चलिए हम आपको एक एक करके प्रैक्टिकल तरीके से दिखाते हैं कि किचन, Bathroom और टॉयलेट रूम और इसके साथ साथ पूरे घर में टोटल कितनी पाइपें लगी और उस पाइप को सेट करने का टोटल कितना लेबर चार्ज हुआ। तो वाटर सप्लाई की पाइप को सेट करने के लिए कुछ इस तरीके से दीवार को काटा जाता है और दीवार की कटिंग करने के बाद उसी कटिंग में कुछ इस तरीके से पाइप को सेट किया जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे पहले कटिंग की गई और कटिंग करने के बाद कुछ इस तरीके से पाइप को सेट कर दिया गया। तो चलिए देखते हैं कि इस घर में टोटल कितनी पाइप सेट की गई और उस पाइप को सेट करने का टोटल लेबर चार्ज कितना हुआ। तो सबसे पहले यदि हम मेन सप्लाई पाइप की बात करें तो आप देख सकते हैं कि छत के ऊपर Water Tank को सेट करने के लिए कुछ इस तरीके से दो पाइपें सेट की गई। तो यदि हम ऊपर से नीचे तक की लंबाई की बात करें तो नाइन फीट है, बट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नौ नौ फीट की दो पाइपें लगी हैं, इसलिए अठारह फीट काउंट किया जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर अठारह फीट लिख लेते हैं। इसी तरीके से आप देख सकते हैं कि नौ फीट के बाद पाइप को मोड़ दिया गया और पाइप मोड़ने के बाद बिल्कुल सीधी गई हुई है। तो यदि हम एक किनारे से दूसरे किनारे के टोटल लंबाई की बात करें तो 35 फीट 9 इंच है, यानी कि 35 फीट 9 इंच है। बट यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि 35 फीट 9 इंच की दो पाइपें लगी हैं, इसलिए 35 फीट 9 इंच का डबल हो जाएगा। तो डबल करने के बाद 71.5 फीट आएगा, ठीक है। नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि पाइप यहीं से सामने की तरफ मुड़ गई। तो यदि हम एक किनारे से दूसरे किनारे के बीच के लंबाई की बात करें तो 8 फीट है, यानी कि 8 फीट है। बट यहाँ पर 8-8 फीट की दो पाइपें लगी हुई हैं, इसलिए 16 यानी कि 16 फीट काउंट किया जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर 16 यानी कि 16 फीट लिख लेते हैं। तो यहीं तक आपका मेन सप्लाई था। मेन सप्लाई के बाद आप देख सकते हैं कि ऊपर की तरफ दो पाइपें गई हैं। तो किचन में आप देख सकते हैं कि केवल और केवल 4-4 फीट का दो पाइप सप्लाई गया हुआ है। तो इन दोनों को यदि हम ऐड करते हैं तो टोटल 8 फीट होता है। तो चलिए हम किचन सप्लाई पाइप में 8 फीट लिख लेते हैं। किचन के बाद यदि हम Bathroom की बात करें तो आप देख सकते हैं कि यह Bathroom है। Bathroom में आप देख सकते हैं कि बहुत सारी पाइपें लगी हुई हैं। यदि हम इन पाइपों की बात करें तो एक तो मेन सप्लाई है, दूसरा टैंक का सप्लाई है और इसके साथ साथ एक शावर का पॉइंट है और दो गीजर का पॉइंट है। गीजर का दो पॉइंट इसलिए है कि एक से पानी जाएगा और गीजर में ठंडा पानी गर्म होकर वापस आएगा, इसलिए गीजर का दो पॉइंट है। तो Bathroom के यदि हम सभी पाइपों को माप कर टोटल करते हैं तो टोटल 41 फीट पाइप लगी है। तो टोटल हमने अलग-अलग माप कर जोड़ लिया था तो टोटल 41 फीट आया था। Bathroom के बाद यदि हम टॉयलेट रूम की बात करें तो Bathroom से सटा हुआ ही टॉयलेट रूम है। तो टॉयलेट रूम में केवल टैंक सप्लाई का पानी दिया जाता है।
तो टॉयलेट रूम में जितनी भी पाइपें लगी थी मैंने सभी को माप कर जोड़ लिया और जोड़ने के बाद 15 फीट यानी कि 15 फीट आया था। तो चलिए हम यहाँ पर 15 फीट लिख लेते हैं। तो चलिए अब सबका टोटल करके देखते हैं कि टोटल कितनी पाइपें लग गई। तो मेन सप्लाई का इन तीनों का टोटल करने के बाद 105.5 यानी कि 105.5 फीट आ गया। प्लस किचन में 8 फीट की पाइप लगी तो 8 फीट हमने ऐड कर लिया। नेक्स्ट Bathroom में 41 फीट पाइप लगी इसलिए हमने 41 ऐड कर लिया। नेक्स्ट टॉयलेट रूम की बात करें तो 15 फीट यानी कि 15 फीट पाइप लगी तो हम 15 फीट और ऐड कर लेंगे। तो टोटल करने के बाद आप देख सकते हैं कि 169.5 फीट पाइप लगी है, यानी कि एक सौ उनहत्तर दशमलव पाँच फीट टोटल पाइप लगी हुई है। तो चलिए हम यहाँ पर टोटल लिख लेते हैं। तो टोटल हमारा 169.5 फीट पाइप लग गया। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन उठता है कि एक सौ उनचास दशमलव पाँच रनिंग फीट दीवार को काटकर पाइप लगाने का कितना पैसा हो गया। तो दीवार को कुछ इस तरीके से रनिंग फीट में कट करके वाटर पाइप लगाने का जो रेट है वो 25 रुपये रनिंग फीट है, यानी कि 25 रुपये रनिंग फीट है, इसलिए हम यहाँ पर 25 यानी कि 25 रुपये से गुणा कर देंगे। तो चलिए गुणा करके देखते हैं कि टोटल कितना पैसा हो गया। गुणा करने के बाद आप देख सकते हैं कि 4237 रुपये हो गया, यानी कि चार हज़ार दो सौ सैंतीस रुपये टोटल खर्च हो गया। तो चलिए हम यहाँ पर लिख देते हैं कि टोटल लेबर चार्ज हमारा 4237 रुपये लगा। इसके साथ साथ यदि आप टोटी वगैरह लगाते हैं तो उसका एक्स्ट्रा चार्ज होगा। अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर से ज़रूर लाइक करें, अपना ख्याल रखिए और अपने मम्मी पापा का अपने से भी ज़्यादा ख्याल रखिए। इसी भाव के साथ आप सभी से विदा लेते हैं। धन्यवाद।